डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे नेटवर्क टोपोलॉजी। ठीक है, नेटवर्क टोपोलॉजी क्या होता है? किसी भी कंप्यूटर नेटवर्क का फिजिकल और लॉजिकल स्ट्रक्चर, जिससे क्या होता है आपका नेटवर्किंग बनती है, वो क्या कहलाएगा आपका नेटवर्क टोपोलॉजी। और जहाँ तक लिखने की बात है, आप इसमें क्या लिखेंगे? A network topology represent the physical and logical structure of a computer network. ठीक है, अब फिजिकल स्ट्रक्चर है, फिजिकल स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है? जैसे फिजिकल स्ट्रक्चर का मतलब उसमें कितने कंप्यूटर जुड़े हुए हैं, कौन-कौन सी फिजिकल लेयर उसमें काम कर रही हैं, कौन-कौन से वर्क स्टेशन उसमें हैं, कौन-कौन से केबल्स यूज हो रहे हैं, ठीक है, कैसे केबल्स यूज हो रहे हैं। और लॉजिकल स्ट्रक्चर का मतलब आपका क्या है? लॉजिकल स्ट्रक्चर का मतलब है दो नोड्स के बीच जो इंफॉर्मेशन एक्सचेंज हो रही है, ठीक है, दो नोड्स के बीच जो इंफॉर्मेशन एक्सचेंज हो रही है वो किस फॉर्म में हो रही है, कैसे हो रही है, ठीक है। तो इसके आगे आप लिखोगे डेफिनेशन के आगे, physical structure means the physical layout of the nodes, work station and cables in the network. ठीक है, while logical structure refers the way information flows between different component. ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। फिजिकल स्ट्रक्चर मतलब उसमें जो जो आपके कंप्यूटर जुड़े हैं, केबल्स जुड़े हैं, ठीक है, और लॉजिकल स्ट्रक्चर मतलब उसमें डाटा कैसे फ्लो हो रहा है। ठीक हो गया। अब नेटवर्क टोपोलॉजी के कुछ पार्ट होते हैं। ठीक है, नेटवर्क टोपोलॉजी कितने टाइप्स की होती है आपके सिलेबस में? फाइव टाइप्स की है, जिसमें फर्स्ट है आपका बस टोपोलॉजी, सेकंड है आपका स्टार टोपोलॉजी, थर्ड है आपका रिंग टोपोलॉजी, फोर्थ है मैश टोपोलॉजी, फिफ्थ है हाइब्रिड टोपोलॉजी। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे आपका बस टोपोलॉजी और स्टार टोपोलॉजी के बारे में। अब आप हेडिंग डालेंगे बस टोपोलॉजी। अब बस टोपोलॉजी क्या होती है? अब देखिए यहाँ पर जो डायग्राम आपको दे रखा है, इससे आपको लग रहा है कि एक सिंगल केबल से सारे के सारे नोड यूजर, ठीक है, नोड या यूजर या वर्क स्टेशन सब के सब किससे जुड़े हैं? एक सिंगल केबल से जुड़े हैं। देखिए ये बस की फॉर्म में लग रहा है, ठीक है, बस की फॉर्म में एक सिंगल केबल से आपके node A, node B, node C, node D सबके सब जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो आप इसमें क्या लिखोगे? A bus topology, all nodes, all nodes, computers as well as server are connected to a single centre cable. ठीक है, क्या All nodes are connected to a single center cables. This center cables is known as backbone of network, ठीक है। अब देखिए सारे के सारे नेटवर्क इसी कंप्यूटर, इसी केबल से जुड़े हुए हैं, यानी ये क्या है, बैकबोन है, ठीक है। यानी अगर इस केबल में आपकी क्या आता है, कोई भी खराबी आती है, बग्स आते हैं या ड्रॉबैक्स आता है, ठीक है, एरर आते हैं, तो पूरा का पूरा आपका नेटवर्क क्या होगा, खराब हो जाएगा, ठीक हो गया। अब बस टोपोलॉजी के कुछ एडवांटेज हैं, कुछ डिसएडवांटेज हैं, ठीक है। पहला एडवांटेज क्या है, कॉस्ट बहुत कम है इसकी, ठीक है, कॉस्ट इफेक्टिव है ये, ठीक है। और डिसएडवांटेज क्या है, सिंपल सी बात है भैया, अगर आपका केबल जो है खराब हो गया तो पूरा का पूरा नेटवर्क क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा, ठीक हो गया, ठीक है। अब आगे क्या है, इसको जो इंस्टॉल करने में ना बहुत ही कम टाइम लगेगा और आसानी से क्या हो जाएगा, इंस्टॉल हो जाएगा। और दूसरा इसका ड्रॉबैक्स क्या होगा, ये तो आपने एडवांटेज दो पढ़ लिए, दूसरा डिसएडवांटेज क्या होगा। अब देखिए एक सिंगल केबल से सारे के सारे यूजर जुड़े हुए हैं, यानी यहाँ ट्रैफिक, सिग्नल का ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होगा। अब आपके पास एक ही सड़क है ना जाने के लिए, एक ही पाथ है, यानी जितने भी नेटवर्क जाएंगे यहीं से जाएंगे, यानी यहाँ पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक हो गया। अब अगला आएगा आपका स्टार टोपोलॉजी, ठीक है। अब देखिए स्टार टोपोलॉजी नाम से ही लग रहा है कि पूरा का पूरा नेटवर्क किसके फॉर्म में होगा, स्टार के फॉर्म में होगा, ठीक हो गया। अब देखिए स्टार टोपोलॉजी का मतलब क्या हुआ, आपका एक नेटवर्क डिवाइस जुड़ी होगी, ठीक है, इससे बाकी कंपोनेंट या नोड्स जुड़े हैं, ठीक है, या यूजर या कंप्यूटर जुड़े हुए हैं। अब किसके फॉर्म, किसके फॉर्म में जुड़े हुए हैं, स्टार के फॉर्म में जुड़े हुए हैं। यहाँ से जितना भी नेटवर्क आएगा आपका, कहाँ से आएगा, हब से आएगा, ठीक हो गया, ठीक है। इसमें आप क्या लिखोगे, in star topology all component of the network are connected to a center device called hub, ठीक है। यहाँ पर आप स्विच का भी यूज कर सकते हैं, राउटर का भी यूज कर सकते हैं, ठीक हो गया। तो इसमें आपको क्या लिखना है, all components of the network are connected to the center device called hub, bracket में आप स्विच राउटर भी लिखेंगे, ठीक है, which may be a hub, a router और अ स्विच। अगर आप ब्रैकेट में नहीं लिखना चाहते हैं तो आगे ये लाइन बढ़ा देंगे, ठीक हो गया। अब ये क्या होता है, इसमें इसके कुछ एडवांटेज होंगे, कुछ डिसएडवांटेज होंगे। एडवांटेज में पहला क्या है, इसका जो परफॉर्मेंस होगा ना वो काफ़ी फास्ट होगा। देखिए अब हब के थ्रू जा रहा है, सीधे बहुत फास्ट है, ठीक है, और क्या होगा, ट्रैफिक बहुत कम होगा, ये इसका एडवांटेज है, ठीक है। दूसरा इसका एडवांटेज हो गया easy to setup and maintain. अब देखिए आपको लग रहा है अलग-अलग सारे नोड अलग-अलग जुड़े हुए हैं, अगर सपोज ये नोड खराब हो गया तो बाकी स-, नेटवर्क में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, यानी इसका मेंटेन करना इजी है, इसका सेटअप करना बहुत इजी है, ठीक है। अब इसके डिसएडवांटेज क्या है, अब डिसएडवांटेज क्या है? इसकी बैकबोन क्या है? हब, यानी performance of the network depends upon the capacity of hub. जो भी आपकी इस नेटवर्क की परफॉर्मेंस है वो किस पे डिपेंड होगी? पूरी की पूरी हब पे डिपेंड होगी, ठीक है। तो यानी अगर हब में कोई खराबी है, ठीक है, पूरा अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, पूरा सिस्टम खराब हो जाएगा। ये क्या है? इसका डिसएडवांटेज है, ठीक है। दूसरा क्या है? Too much dependency on the centre device, ठीक है, पूरी की पूरी डिपेंडेंसी किसमें है? सेंटर डिवाइस में है, ठीक हो गया। अगर हब फेल होता है तो पूरा पूरा नेटवर्क क्या होगा? फेल हो जाएगा, ठीक हो गया। ये इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो गए। स्टार टोपोलॉजी आपके, आपको डेफिनेशन बता दी है, आपको क्या करना है? डायग्राम बनाना है, एडवांटेज और डिसएडवांटेज इसके लिख लेने हैं। Okay student, thank you.